नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरी तरफ से जय श्री राम। दोस्तों, प्रभु श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा के पावन अवसर की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा हो चुकी है, यानी कि प्रभु श्री राम अपने घर में विराजमान हो चुके हैं। और इसी बीच प्राण प्रतिष्ठा के दिवस पर बहुत सारे सेलिब्रिटियों को न्योता दिया गया था और बहुत सारे सेलिब्रिटियों ने इस आयोजन में हिस्सा भी लिया, यानी कि प्राण प्रतिष्ठा के दिवस पर उन्होंने अपनी हाजिरी दी। लेकिन दोस्तों, अब बात आती है कि किस सेलिब्रिटी ने कितना दान जो है प्रभु श्री राम के चरणों में अर्पित किया है, कितनी डोनेशन उन्होंने प्रभु श्री राम के मंदिर के निर्माण के लिए दी है। तो दोस्तों, आज की इस VIDEO में हम इसी चीज़ का पूरा खुलासा करेंगे, आप VIDEO के साथ अंत तक बने रहना। तो दोस्तों, आज की इस VIDEO में हम सात सेलिब्रिटियों के नाम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, इस लिस्ट में सात नंबर पे आते हैं गुरमीत चौधरी, जिन्होंने पहला सीरियल रामायण करा था और उसमें मुख्य किरदार प्रभु श्री राम का निभाया था और उन्होंने प्रभु श्री राम के मंदिर के निर्माण के लिए 20 लाख की राशि का सहयोग किया है। तो दोस्तों, अब बात आ जाती है छठे नंबर की। तो छठे नंबर पे है सोनू निगम, जिन्होंने एक करोड़ की राशि जो है वो प्रभु श्री राम के मंदिर के निर्माण के लिए जो है वो सहयोग करी है। बात कर लेते हैं पाँच नंबर की। तो दोस्तों, पाँच नंबर पे हैं हमारे पूर्व क्रिकेटर गौतम गंभीर, जिन्होंने एक करोड़ की राशि जो है प्रभु श्री राम के मंदिर के निर्माण के लिए सहयोग करी है और सभी परिवार सहित प्रभु श्री राम के चरणों में आशीर्वाद मांगे हैं। तो दोस्तों, चौथे नंबर पे कौन है जिन्होंने राम मंदिर के लिए दान किया है? तो हम आपको बताते हैं बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनौत, जिन्होंने दो करोड़ की राशि जो है प्रभु श्री राम के चरणों में भेंट करी है और ईश्वर से सुख समृद्धि की कामना करते हुए कहा है कि हमें भी गर्वान्वित महसूस हो रहा है कि हम प्रभु श्री राम के मंदिर के निर्माण के लिए कुछ कर पा रहे हैं। तो बात आ जाती है तीसरे नंबर की। तो तीसरे नंबर पे हैं सबके चहेते अमिताभ बच्चन, जिन्होंने पाँच करोड़ की राशि जो है प्रभु श्री राम के चरणों में भेंट करी है। उसके बाद बात कर लेते हैं दूसरे नंबर की। तो दोस्तों, दूसरे नंबर पे हैं किंग खान यानी कि शाहरुख खान, जिन्होंने पाँच करोड़ की राशि जो है प्रभु श्री राम के मंदिर के निर्माण के लिए प्रभु के चरणों में भेंट करी है। दोस्तों, इसी तरह से अब बात आ जाती है कि आखिर पहले नंबर पे कौन से व्यक्ति हैं जिन्होंने कितना राशि जो है वो प्रभु श्री राम के मंदिर के निर्माण के लिए भेंट करी है। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि पहले नंबर पे आ जाते हैं खिलाड़ियों के खिलाड़ी अक्षय कुमार, जिन्होंने एक से बढ़कर एक हिट फिल्में जो हैं वो बॉलीवुड को दी हैं। उन्होंने प्रभु श्री राम के मंदिर के निर्माण के लिए कितनी राशि जो है वो अर्पित करी है या फिर भेंट करी है। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि अक्षय कुमार ने 10 करोड़ की राशि प्रभु श्री राम के मंदिर के निर्माण के लिए भेंट करी है। और दोस्तों यही नहीं, और भी बहुत सारे सेलिब्रिटी ने जितना हो सके अपनी तरफ से उतना प्रभु श्री राम के मंदिर के निर्माण के लिए किया है। सो थैंक यू दोस्तों, आज की VIDEO में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट VIDEO में, तब तक के लिए धन्यवाद।